Hi beautiful soul family friends, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए और इस ब्यूटीफुल सी रीडिंग का हिस्सा बनने के लिए। फ्रेंड्स, आज बहुत ही स्पेशल फुल मून रीडिंग है और ये फुल मून सिग्निफाई करता है इमोशनल एंड स्पिरिचुअल ग्रोथ को। टाइम टू रिफ्लेक्ट। फ्रेंड्स, अभी आपको बहुत क्लियरली दिखेगा कि आपने क्या किया है, क्या नहीं किया है, कहाँ तक पहुँचे हैं, और ये आपसे वो नेसेसरी हार्ड वर्क करवाएगा जो आपको इस वक्त करने की ज़रूरत है, तो उसकी प्रेरणा आपको ज़रूर देगा। तो देखते हैं अपने कार्ड से और थोड़ा क्लैरिफाई करते हैं कि डिवाइन हमें इस फुल मून पर क्या मैसेज देना चाहते हैं। आज का बहुत ब्यूटीफुल मैसेज है friends, crow spirit. You know, आपके जैसे एंसेस्टर्स आपसे कुछ इस फुल मून पर कहना चाहते हैं। बिल्कुल आप जो भी बोल रहे हैं उसे प्रैक्टिस में लेकर आइए। जिंदगी हमारे थ्रू है फ्रेंड्स, लाइफ हमारे थ्रू हम क्रिएट करते हैं। तो जो सच, जो प्यार, जो भी ब्यूटीफुल चीज़ें आप ज़िंदगी में देखना चाहते हैं उसे अपने थ्रू क्रिएट करना शुरू कर दें। You know, अपनी खुद उस सच को जीना शुरू कर दें। अपनी बातों पर कायम रहें। इस वक्त आपकी, आप जो करते हैं, जो प्रैक्टिकली आप जिन चीज़ों को कर रहे हैं उस पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। वो बिल्कुल सिंक में होना चाहिए, यानी आपका हेड एंड आपका हार्ट ये बिल्कुल सिंक में रखें और तभी आप फ्री हो पाएंगे। और जो कुछ भी आपको इस वक्त सही नहीं लग रहा है तो उसे सही करने की जिम्मेदारी उठाइए। अपने अंदर चीज़ों को सही करिए फ्रेंड्स। और तभी जब आप एक ट्रू लाइफ को जिएंगे, अपने थ्रू उस ट्रुथ को एक्सपीरियंस करेंगे, तो आप जो भी कहेंगे वो ट्रुथ ही होगा। तो यहाँ पर जैसे you know बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज आ रहा है कि खुद से सच बोलना शुरू करें। आपने शायद अपने आप को ही बहुत भ्रम में रखा है और अब चीज़ें उजागर होंगी इस फुल मून के साथ। अब अपने आप को और झूठ नहीं बोल पाएंगी। तो अपने आप को सच बोलिए, और जब आप खुद से सच्चे होते हैं तो आप दूसरों से भी सच्चे ही होते हैं फ्रेंड्स। तब आप सिर्फ ट्रुथ के साथ होते हैं। हो सकता है कुछ चीज़ें जो आपको पहले समझ नहीं आ रही थी, जो आपको थोड़ी डिफ़िकल्टी हो रही थी जानने के लिए, यानी खुद, खुद को भी समझने के लिए हमें फ्रेंड्स जन्मों लग जाते हैं। तो जो चीज़ें पहले समझ नहीं आ रही थी, अब कुछ रिवील ऐसा हो सकता है जो आपको खुद को समझने में और बेहतर मदद करने वाला है और आपको राह दिखाई जाएगी। You know, आपको बहुत ही करेजियस होकर के, ट्रूथफुल होकर के उस रास्ते पर आगे बढ़ना है। आप देख सकते हैं आज इस कार्ड के थ्रू एक लड़की जो है वो ऊपर चढ़ कर के ही अपने उस ड्रीम लैंड तक पहुँच सकती है, उस लाइट तक पहुँच सकती है। तो आपको एफर्ट खुद ही करना होगा, आपको रास्ता दिखाया जाएगा। हो सकता है वो रास्ता थोड़ा सा you know fearful लगे आपको पहले, क्योंकि वो अननोन होगा। आपको उस अपनी अंदर की स्ट्रेंथ पर भरोसा करना होगा और आगे बढ़ना होगा। एक बार फिर हमारे पास क्लैरिफायर आया है एस ऑफ सोर्ड्स। फ्रेंड्स, पूरी क्लैरिटी के साथ, ट्रूथ के साथ, जब आप ट्रूथ के साथ होते हैं तब आपको कुछ भी मैनिपुलेट करने की ज़रूरत नहीं होती है, कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं होती है कि इस परिस्थिति में क्या बोलना है या इस इंसान को क्या बोलना है। सच हमेशा सच ही होता है और सबके सामने वो बिल्कुल नेकेड होता है। तो बस इसी सच्चाई के साथ आपको इसी ट्रूथ को पकड़ कर रखना है और आगे बढ़ना है। तो ये FULL MOON आपके लिए एक तरह से सच को एक्सेप्ट करने के लिए कह रहा है। फ्रेंड्स, खुद की सच्चाई को एक्सेप्ट करें और कितना झूठ बोलेंगे खुद से। तो जो भी इस वक्त किसी भ्रम में है तो वो समझ ले कि आपको इस सच को स्वीकार करना ही होगा। और यही सच, आप देखिए हमारा फाइनल जो कार्ड है टेन ऑफ कप्स, यही सच आपको आपकी इमोशनल फुलफिलमेंट की तरफ लेके जाएगा, आपको आपकी खूबसूरत डेस्टिनी की तरफ लेके जाएगा जो आपकी कॉलिंग है। आप इस सच को इग्नोर कर रहे हैं, सेल्फ लव को इग्नोर कर रहे हैं, खुद से झूठ बोल रहे हैं और इसी वजह से you know friends, हम अपनी ज़िंदगी में वो लेसन्स को कंप्लीट नहीं कर पाते हैं जो हमें करने होते हैं। और जैसे ही आप इस सच के साथ जुड़ते हैं, खुद के सच के साथ जो अब उजागर होने वाला है, आपको बहुत क्लियरली समझ में आएगा और तब आप देखेंगे कि आप अपनी खुशियों के दरवाजे खुद खोलेंगे। ब्यूटीफुल मैसेज है इस FULL MOON का फ्रेंड्स। और अगर आप मेरे साथ जुलाई के महीने में जुड़ना चाहते हैं, अपनी ट्रू पोटेंशियल को अनलीश करना चाहते हैं, अपनी ट्रू पावर को फील करना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप मुझे मेरे WhatsApp पर कनेक्ट कर सकते हैं। आपको मेरा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And thank you so much for being with me. More love and light from Sonia.